अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका आपके अपने YouTube channel SKY Tech में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि इंडिया से सऊदी अरब के लिए जो फ़्लाइट स्टार्ट होने वाली है एक दिसंबर से, वो अभी ठीक से स्टार्ट भी नहीं हुई है और बंद होने के आसार पहले से ही नज़र आने लगे हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि Saudi Arabia समेत तमाम कंट्रियों ने साउथ अफ्रीका की इन सात कंट्रियों के ऊपर फ़्लाइट के ऊपर बैन लगा दिया है। जी हाँ दोस्तों, इन कंट्रियों में ओमिक्रोन नाम का एक मल्टीपल म्यूटेशन वाला कोरोना वायरस का एक नया वेरिएंट सामने आया है। जी हाँ दोस्तों, ये जो नया वेरिएंट है ये कोरोना वायरस के नॉर्मल वेरिएंट से काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक है और साउथ अफ्रीका की इन सात कंट्रियों में ऐसे कई इन्फेक्शन रिकॉर्ड किए गए हैं जो कि इस नए वेरिएंट के हैं। दोस्तों अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि फ़्लाइट बंद होने के आसार पहले से ही नज़र आने लगे हैं। दोस्तों मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि साउथ अफ्रीका से जाने वाली फ़्लाइट जो कि इंडिया के बेंगलोर में गई है, तो वहां साउथ अफ्रीका के जो लोग पहुंचे उनमें से सभी का कोरोना वायरस का टेस्ट किया गया है, जिनमें से दो लोगों को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। जी हाँ दोस्तों, इंडिया इस मामले में नंबर वन रहता है, कोई नई चीज़ आती है तो वो पहले एक्सेप्ट कर लेता है। इसी तरह से साउथ अफ्रीका से जाने वाले दो लोगों को इंडिया में जब कोरोना वायरस का टेस्ट किया गया तो वो लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। अब देखना यह है कि वो लोग जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं उन लोगों के अंदर ये नॉर्मल कोरोना है या फिर ये मल्टीपल म्यूटेशन वाला ओमिक्रोन नाम का नया कोरोना वायरस का उनके अंदर इन्फेक्शन है। अगर ये नया इन्फेक्शन होता है और इंडिया में कोरोना वायरस के इस नए वेरिएंट के इन्फेक्शन फैलते हैं तो फिर आप ये मान लीजिए कि इंडिया को भी सऊदी अरब बंद कर देगा और फिर दोबारा जब तक कि नहीं नए आदेश नहीं आते हैं तब तक के फ़्लाइट इंडिया की चालू नहीं की जाएगी। तो दोस्तों दुआ यही कीजिए कि ये जो लोग नए गए हैं साउथ अफ्रीका से इंडिया के बेंगलोर में, तो इन लोगों का जो कोरोना है वो ठीक हो जाए और इंडिया में ये नया वेरिएंट ना फैले, क्योंकि ये नया वेरिएंट बहुत ही ज़्यादा घातक माना जा रहा है कि ये ओमिक्रोन नाम का मल्टीपल म्यूटेशन वाला नया कोरोना वायरस का वेरिएंट है। और अब दोस्तों बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट की तरफ। दोस्तों अगली अपडेट है हमारी कि Saudi Arabia में जो लोग उम्रा करने जाते थे उनके लिए एक एज लिमिट थी, 18 साल से लेकर के 50 साल तक के लोगों को ही उम्रा की परमिशन मिलती थी। यानी कि अगर आप 18 साल से ऊपर हैं और 50 साल के अंदर हैं तभी आपको उम्रा करने की परमिशन थी। लेकिन ये जो एज लिमिट थी इसको हटा दिया गया है। अब 50 साल के ऊपर के जो लोग हैं वो लोग उम्रा का परमिट बुक कर सकते हैं, चाहे वो लोग अपना एतमरना एप्लीकेशन से बुक करें चाहे तवक्कलना एप्लीकेशन से, लेकिन जो लोग 50 साल के ऊपर हैं वो लोग अब उम्रा कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो 50 साल के ऊपर हो चुके हैं, सऊदी अरब में रहते हैं, हमारी हिंदी भाषा समझते हैं, तो वो लोग अब उम्रा करने जा सकते हैं क्योंकि 50 साल के अंदर वाली जो एज लिमिट थी वो हटा दी गई है।
लेकिन हाँ, जो 18 साल से कम के लोग हैं वो लोग अभी भी उम्रा नहीं कर पाएंगे, उनको उन लोगों के लिए ये एज लिमिट अभी भी लगी हुई है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं क्वारंटाइन पैकेज के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस वक्त दुबई में हैं और वो 14 दिन अपने पूरे कर रहे हैं। अब उनका ये सवाल आता है कि अगर वो 14 दिन दुबई के अंदर काट के आते हैं, वैक्सीनेटेड हैं, उसके बावजूद वो जब सऊदी अरब में एंट्री कर लेंगे तो क्या फिर से उनको वो 5 दिन का क्वारंटाइन करना होगा, जो कि नई गाइडलाइन के हिसाब से है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर कोई दुबई में या फिर किसी थर्ड कंट्री में है और वो 14 दिन का क्वारंटाइन कंप्लीट करके सऊदी अरब में एंट्री करता है और वो वैक्सीनेटेड है तो फिर उसको सऊदी अरब में क्वारंटाइन नहीं किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, उन लोगों के ऊपर वो पुराना वाला रूल ही लागू होगा। जो लोग इंडिया में वैक्सीन लेते हैं, नए वीज़ा पर हैं, चाहे वो रेसिडेंट हैं, अगर वो सऊदी अरब में डायरेक्ट आते हैं तो ही उन लोगों को 5 दिन का क्वारंटाइन किया जाएगा। लेकिन अगर आप दुबई में हैं, अपना 14 दिन कंप्लीट कर रहे थे और उसके बाद आप सऊदी अरब आ रहे हैं तो फिर आप इस बात की चिंता ना कीजिए, आपका सऊदी अरब में भी क्वारंटाइन नहीं किया जाएगा। और दोस्तों पिछली video में मैंने बताया था कि इस फ्लाइट चालू करने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ है, तो ये बात सच है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जब पहले आप दुबई से आते थे, मान लीजिए जब आप दुबई से आते थे तो जो आपके टिकट का खर्चा होता था वो अलग था, लेकिन लगभग 30 से चालीस हज़ार रुपये आपको दुबई के अंदर होटल्स में रहने के लिए और पीसीआर टेस्ट कराने में खर्च हो जाता था। लेकिन वही पैसा आपका आप सऊदी अरब में खर्चा हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप जब Saudi Arabia की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो वहाँ पर जो होटल्स हैं क्वारंटाइन के लिए, जिनको अथॉरिटी है, जिनको ये बात की परमिशन है कि वो लोगों को क्वारंटाइन कर सकते हैं, वो सारे होटल्स हैं 2300 से नीचे कोई होटल है ही नहीं। सारे होटल जितने भी हैं 2300, 2400, 2600, 800, 3000 ऐसे सारे होटल हैं। यानी कि 5 दिन के क्वारंटाइन में आपको ढाई हज़ार रियाल तक स्पेंड करने पड़ सकते हैं। तो Direct_flight जो अभी चालू हुई है, जब ये सऊदी अरब का क्वारंटाइन वाला सिस्टम ख़त्म किया जाएगा तभी इसका फ़ायदा होगा। जब तक के सऊदी अरब में क्वारंटाइन किया जाएगा तब तक के इसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। और दोस्तों ये रूल जो है इसके बारे में अभी कुछ क्लियर नहीं बताया गया है कि जो लोग, लोग not vaccinated आएंगे उन लोगों का क्वारंटाइन कैसे होगा, या फिर जो लोग फुली वैक्सीनेटेड आएंगे उन लोगों का क्वारंटाइन कैसे होगा। सभी के लिए बस यही बताया गया है कि 5 दिन का क्वारंटाइन सऊदी अरब में होगा। अब दिमाग सऊदी अरब का यहाँ पर ये लगा है कि जो पैसा आपका दुबई ले रहा था अब वो पैसा आपका सऊदी अरब ले लेगा, यही दिमाग लगाया गया है यहाँ पर। और इसी हिसाब से आपकी, आपके लिए इंडिया और पाकिस्तान से Direct_flight ओपन की गई है, स्टार्ट की गई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की ये video आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर video पसंद आती है तो आप video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए आप video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हाफिज़, good bye and take care.